फुल एपिसोर की है खोज, तो सिर्फ पॉकेट एफम करो डाउनलोड, लिंक के लिए करें डिस्रिप्शन पे क्लिक का फोन आया और उन्होंने कहा कि चिंता की कोई बात नहीं है, मैटर सॉल्फ हो गया है, लेकिन तू बताना, तुझे कैसे पता चला, अरे यार मुझे तरी आवाद से पता चल गया पगले, अगर मैटर सॉल्फ नहीं हुआ होता, तो तू इतना खुश तोड़ी होता, लखी इधर से मस्कुराते हुए कहा, हाँ यार ये भी बात सही है, चल अब तू जल्दी से काके पर आजा, कोईल कह रही है कि उसकी तरफ से आज ट्रीट है, हम पहुँच चुके हैं, तू भी जल्दी आजा, अमित ने कहा, लखी दोड़ते दोड़ते रुख गया, और अपनी आस्तीन से अपना पसीना पोश्टे हुए उसने कहा, नहीं यार, तुम लोग मजे करो, मैं नहीं आ रहा, वो नहीं चाहता था कि फिर से उसे देख कर कोईल का मन खराब हो जाए, अरे यार भाई ऐसा मत कर यार, देख सब लोग यहीं पर है, अब तू नहीं आएगा तो अ अमित ने फोन काट दिया, लकी असमंजस में फश चुका था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो करे तो क्या करे, कुछ देर सूचने के बाद उसे लगा कि उसे नहीं जाना चाहिए, इसलिए उसने अपना फोन निकाला और अमित को मना करने के लिए फोन करने लगा, लेकिन अमित ने उसका फोन काट दिया, और थोड़ी देर बाद उसकी फोन पर मैसेज आया, जिसमें अमित ने लिखा, कोई बहाना नहीं चलेगा भाई, तुझे आना ही पड़ेगा, जैसे ही लकी ने उसका ये मैसेज पढ़ा, तो वो और भी ज्यादा मुसीबत में फस क हुआ था, कि आखिर कोईल से मिलने के लिए और उसकी खुशी में शामिल होने के लिए उसे जाना चाहिए या नहीं, हालनकि उसके खुश होने के पीछे का कारण खुद लकी ही था, लेकिन वो अपने मूँ से ये सब नहीं बताना चाहता था, उसने एक बार और अपना मु के पर आ चुकी थी, उसके साथ एक ही टेबल पर दस लोग बैठे हुए थे, दिशा, मानसी, रोशनी के अलावा भी कोईल के कुछ एक दोस्त थी, जो आज वहां नजर आ रही थी, वहीं अमित के साथ गर्वित और प्रीतम भी थे, कोईल के साथ उसका एक और दोस्त तनमे भी वहीं पर बैठा हुआ था, देखने से वो सभी कोईल के पुराने दोस्त लग रहे थे, कुछ देर बाद लकी भी वहां पहुँच गया था, जैसे ही लकी वहां पहुँचा, उसने सबसे पहले कोईल को देखा, इधर कोईल जो की अपने दोस्तों से बाते करने में रहा था जैसे ही लकी उनकी टेबल के पास पहुंचा कोईल ने कहा तुम तुम फिर से यहां आ गए मैंने तो तुमें नहीं बुलाया था इस वार कोईल के सकहे से लकी का गुसा बढ़ किया था सभी लोग कोईल किस बात से हैरान थे लकी के दोस्त भी कोईल को बस देखे जा रहे थे लकी कोईल की नजरों में अपने लिए इतनी नफरत नहीं देख सकता था अब लकी क्या करने वाला था? क्या वो यहां से उठकर चला जाता? या गुस्ते का घूंट पी कर वहीं बैठ जाता? झाला जाता?